नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। Bigg Boss season 16 के घर से बेघर हो चुकी हैं अर्चना गौतम। जी हाँ, फिजिकल वायलेंस का दोषी पाते हुए Bigg Boss के मेकर्स ने अर्चना गौतम को शो से बाहर निकाला। अब ऐसे में उनकी दोस्त, उनकी सहेली Priyanka चहर चौधरी ने अपनी दोस्ती जो है वो साबित किया और उठाया है दोस्तों यहां पर सबसे बड़ा चौंकाने वाला कदम, सबसे बड़ा चौंकाने वाला फैसला लिया है दोस्तों Priyanka चहर चौधरी ने। कौन सा फैसला लिया है, क्या हुआ है ऐसा, चलिए आपको बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Quick Tv News को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया दोस्तों तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। चलिए बताते हैं कि क्या-क्या होने वाला है खास आने वाले एपिसोड में। सबसे पहले आप सभी दर्शकों को बताना चाहते हैं दोस्तों, यहां पर क्या होगा, अर्चना गौतम और शिव ठाकरे, अर्चना गौतम, सुंबुल तौकीर खान, अर्चना गौतम और टीना दत्ता, इनके बीच में जो है जबरदस्त लड़ाई होने वाली है और कॉमन होने वाली है अर्चना गौतम। जहां पर अर्चना गौतम जो है यहां पर टास्क के दौरान शिव ठाकरे, सुंबुल तौकीर खान और टीना दत्ता से जो है वो मारपीट करने वाली है, जिसकी वजह से अर्चना गौतम को जो है वो शो से बाहर निकाल दिया गया है। और ऐसे में आपको बताना चाहते हैं इसके बाद क्या हुआ, Priyanka चहर चौधरी ने अपनी दोस्ती जो है वो साबित किया। Priyanka और अर्चना एक दूसरे के काफी अच्छे दोस्त थे। Priyanka और अर्चना जो है यहाँ पर काफी अच्छे मित्र थे और यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं अपनी दोस्त को घर से बेघर होता हुआ देखकर, बेइज्जती होता हुआ देखकर Priyanka चहर चौधरी ने आवाज उठाई और ना सिर्फ आवाज उठाई बल्कि अपनी दोस्ती को भी साबित किया कि उनकी दोस्ती जो है वो फेक नहीं थी और उनकी मतलब वो जब बाहर जा रही थी तब सबसे ज़्यादा आंसुओं से भरी हुई थी Priyanka चहर चौधरी और फूट फूट कर रो रही थी। और Priyanka चहर चौधरी ने कहा Bigg Boss से और मेकर्स के सामने कि अगर अर्चना नहीं रहेंगी तो मैं भी इस शो से, मैं, मैं भी इस शो में क्या करूंगी, मुझे भी इस शो से आप निकाल दो, क्योंकि अर्चना की कोई गलती यहाँ नहीं थी। शिव ठाकरे और सुंबुल तौकीर खान और यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं टीना दत्ता, आ, मतलब उन, उन लोगों को उन लोगों ने मतलब अर्चना ने नहीं मारा था। ये एक फिजिकल, आ, टास्क के दौरान जो है ये चीज़ें हुई थी। ये बात जो है वो बोलते हुए नजर आई दोस्तों और पूरी तरह से फूट फूट कर रो पड़ी Priyanka चहर चौधरी अर्चना गौतम के लिए और सबसे बड़ा फैसला लिया कि वो शो में नहीं रहेंगी। Priyanka चहर चौधरी ने कहा कि वो शो से आउट हो रही हैं और ये बातें जो हैं वो बोलते हुए दिखाई दी। हालांकि लाइव फीड में, लाइव फीड तो कुछ समय पहले शु-, कुछ मतलब अभी अभी जो है वो शुरुआत हुआ है। अब देखते हैं कि Priyanka चहर चौधरी जो है वो करती हैं क्या और Priyanka चहर चौधरी जो है यहाँ पर किस तरह से अपनी दोस्त का, आ, बदला लेती हैं दूसरे लोगों से, ये देखना काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प रहेगा।
और यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, ये बहुत ही बड़ा फैसला जो है आ, लिया है। यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं Priyanka चहर चौधरी ने अपने दोस्त के लिए। वाकई में इनकी दोस्ती जो है वो काफ़ी सच्ची थी। इनके बीच में लड़ाई झगड़े भी बहुत होते हुआ करते थे, लेकिन इनके जो सोच है और थॉट है वो हमेशा एक ही हुआ करता था। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही। अर्चना गौतम के इविक्शन पर आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट के थ्रू आप हमें ये बात ज़रूर बताएं। और अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel quick TV news को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया दोस्तों तो बेल आइकन के घंटे को आप ज़रूर दबा लें।